Please subscribe the channel and press the bell icon for latest update. Video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Hey guys, welcome to Pratiyogita Sansaar. और ये इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन है एचपी हाई कोर्ट की तरफ से। एचपी हाई कोर्ट में आज केस की सुनवाई हुई, Pushpa Devi versus HP state and other. तो क्या हुआ सुनवाई में, क्या कोर्ट ने क्या कहा, इस सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो आज जो एचपी हाई कोर्ट में सुनवाई हुई, Pushpa Devi versus HP state and other case की सुनवाई हुई। ये केस लगाया गया था 12 फरवरी 2021 को हाई कोर्ट में केस लगा था। केस क्यों लगाया गया था? केस लगाया गया था कि जो b.ed स्टूडेंट हैं उन्हें भी HP JBT batch wise जो भर्ती होनी है उसमें पात्र माना जाए और उन्हें भी HP JBT batch wise भर्ती में मौका दिया जाए। तो इसके रिगार्डिंग जो केस लगाया था पुष्पा देवी ने एचपी स्टेट के खिलाफ, केस में जो है वो पंद्रह दो को पहली हेयरिंग हुई और उसके बाद लगातार जो है वो डेट्स दी गई और उसी इसमें सताईस चार को चौदह सात दो हज़ार इक्कीस की डेट दी गई थी कि जो है इस दिन इस पे सुनवाई होगी, इस दिन इस पे चर्चा होगी कोर्ट में। क्योंकि जैसा आप जानते हैं पहले कोरोना की वजह से केस डिले हुआ और फिर कोरोना तो लगभग चला गया, लेकिन अभी भी जो क्या है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है वो कोर्ट की सुनवाई हो रही है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में क्या रहता है कि एक केस को जो फिजिकल हेयरिंग और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में काफ़ी फ़र्क होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो कोई कई कारण रहते हैं जिसके कारण कि आज फिर से जो है चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को आज फिर से एक बार इस केस में एक अलग डेट दे दी गई, डेट दी गई नेक्स्ट मंथ चार अगस्त 2021 की डेट दी गई। लगातार डेट्स पे डेट्स मिल रही हैं तो काफ़ी स्टूडेंट्स काफ़ी जो हैं वो परेशान हैं, परेशान हैं, फ्रस्ट्रेटेड हैं और लगातार वीडियो पे देखते रहते हैं कि वीडियो पे उनके कमेंट बड़े हताशा भरे कमेंट आते हैं। सोशल मीडिया पे उनको देखते हैं तो बहुत परेशान हैं और रियल लाइफ में भी देखते हैं तो लोग काफ़ी परेशान हैं इस चीज़ से कि जो है वो इस केस का फैसला नहीं हो रहा है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि कोर्ट के पास बहुत सारे काम हैं, आपका काम बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसे अर्जेंट मैटर में रखा गया है। लेकिन इससे भी अर्जेंट मैटर के केस कोर्ट के पास हैं, उन पे भी काम जो है पैरेलली चलता है। तो उसी तरह इसमें भी काम चल रहा है और आप बिल्कुल हताश मत हों, क्योंकि जब कोई चीज़ कोर्ट में चली जाती है तो एक प्रोसेस रहता है, उसी प्रोसेस के थ्रू जो है वो फैसले आते हैं। तो आपका भी उस प्रोसेस में आपका केस है और जल्दी ही इस पर सुनवाई होगी, जल्दी ही फैसला आएगा और होपफुली हो सकता है अगली पेशी पर इसमें जो है फैसला आ जाए। तो आपको फ्रस्ट्रेट नहीं होना है, थोड़ा हिम्मत बना के रखें और जो है इस दौरान अपनी स्किल्स डेवलप करें।
थोड़ा पॉजिटिव रहें, क्योंकि हताशा चारों तरफ से बहुत है, आपको खुद ही पॉजिटिविटी अपने अंदर लेकर आनी होगी। और इसी तरह एचपी हाई कोर्ट ने जो है डेट दी है, तो उम्मीद कीजिए कि नेक्स्ट डेट पर जो है वो इसका अंतिम फैसला आ जाए। बाकी आप बिल्कुल घबराएं नहीं और निरंतर जो है वो कुछ ना कुछ अपना करते रहें। तो यही थी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन कि एचपी हाई कोर्ट ने आज एक और डेट दी थी, चार आठ दो हज़ार इक्कीस की डेट दी है। देखते हैं अगली डेट पर क्या होगा। उम्मीद तो यही की जा रही है कि शायद जो अगली डेट होगी उसमें प्रायोरिटी बेस पर इस केस को सुना जाएगा और उसमें ही इस केस पर अंतिम निर्णय शायद आ जाएगा। लेकिन कुछ भी नहीं कहा जा सकता क्योंकि कोर्ट में चीज़ें हैं, कोर्ट का अपना प्रोसीजर होता है, अपने हिसाब से कोर्ट काम करता है। तो देखते हैं क्या होता है। तब तक आप बने रहिए Pratiyogita Sansaar के साथ। और अगर अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जो है वो प्रेस करना ना भूलें, ताकि किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे सबसे पहले। बाकी बने रहिए Pratiyogita Sansaar के साथ। Take care.